अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाही वबरकातुहू प्रेप्लास हमारा आज का जो पेगाम है वो है घुसा नहीं करना हम आज उर्दू का जो पेज पढ़ेंगे वो है पेज नमबर 34 आज हम मश्क हल करेंगे ठीक है देखें क्या लिखा हुआ है मिसाल के मताबिक जोड के तोड लिखें प्रेप्लास देखें आपके सामने ये अलफाज लिखें हुए है जोड कर ठीक है इनके हमने हर्फ बहर्फ तोड लिखने हैं ठीक है सबसे पहले उन्हें एक मिसाल दी वी है लिखा हुआ है पे अलिफपा लाम वाउलो पालो अब इसको तोड़ के लिखा है सबसे पहले कौन सा हर्फ है पे फिर अलिफ फिर लाम और लास्ट पर क्या है वाउ इसी तरह ये सारे अलफाज लिखियों में हैं, इसको हम हर्फ बहर्फ लिखेंगे दूसरे नमबर पर है जागो हम लिखेंगे ऐसे, सबसे पहले हम लिखेंगे फर्स्ट पर जो हर्फ है वो क्या है? जीम जीम प्लस का साइन लगाएंगे फिर क्या है? अलिव फिर क्या है गाफ और लास्ट पर कौन सा हर्फ है वाउ यह लिख दिया वाउ नेक्स्ट है भागो भा अलिफ आगे है गाफ नेक्स्ट है वाउ यह देखें पच्चो इसी तरह आपने यह देखें अलफाज लिखें हुए है इनको हर्फ बहर्फ लिखना है आप देखें लिखाव है आप इदर देखते हैं लिखाव है फोड़ा सबसे प्याले क्या हम लिखेंगे फोड़ा फिर प्लास का साइन लगाएंगे फिर लिखेंगे वाउ अगला हर्फ कौन सा है रे और लास्ट पर कौन सा हर्फ है अलीफ इसी तरह लिखें यह देखें लिखा हुआ है नाओ सबसे पहले लिखेंगे नून उसके बाद कौन सा हर्फ है अलीफ प्यारे बचों देखें मैंने अलीफ को वर्टिकल शेप में लिखा है आपने भी इसको वर्टिकल शेप में लिखना है फिर क्या है हमजा और लास्ट पर जो हर्फ है वो है वाउ ठीक है इसी तरह नीचे आजें इधर भी इधर लिखें हुए है तोड़ ये थे जोड की तोड इसको हमने हर्फ बहर्फ तोड के लिखना था हर्फ को अलग अलग करके ठीक है इधर लिखें हुए है तोड़ इसको हम जोड के लिखेंगे यह देखें हर्फ लिखा होगा फिर दूसरे हर्फ तीसरा चोथा इनको हम जोड के लिखेंगे तो यह क्या बन जाएगा यह जोड बन जाएंगे देखें ये वाओ यो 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 इसको हम कैसे लिखेंगे ये वायो यो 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 ये देखें हम दूसरा मीम वायो मो रे वायो डो मोडो ये हम क्या रिख रहे हैं? तोड़ के जोर ये देखें क्या बन गया इसे तरह इतर देखे चा अलिफ चा लाम अलिफ ला चा ला यह देखें साबसे पहले हम लिखेंगे चा इसको थोड़ा सा आगे की तरब यह आगे इसके साथ अलिफ को मिला देंगे और फिर लाम अलिफ ला चा ला ठीक है आगे लिखा हुआ है फा फिर लिखा है वाओ रे अलिफ ला फा वाओ फो रे अलिफ ला फोड़ा फा वाओ फो रे अलिफ ला फोड़ा इसी तरह प्रेप क्लास आपने पेज नंबर 34 को मुकमल कर लेना है यह हमने लिखे जोड के तोड आपने इदर हर्फ बहर्फ हर हर्फ को अलग लगतर के लिखना है ठीक है और इदर हमने लिखे हैं तोड के जोड इदर अलग अलग हर्फ लिखे हैं इनको हमने जोड के लिखना है जैसे ही देखें डाल अलिफ डाल आम वालो डालो इसी तरह आमनी सारा पेज कम्प्लीट कर लेना है वालदें से वजारिश है कि अपने बच्चों को सबग याद करवाया करें उनसे सुना भी जरूर करें और अलिफ को वर्टिकल शेप में लिखवाया करें Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu